घर की औरत कहते हैं ना, घर बीवारों से नहीं, उसके अंदर रहने वाले लोगों से बनता है लेकिन क्या हो जब घर की लोग ऐसे हो? सारा दिन खाती रहती हो, सोती रहती हो, कोई काम नहीं है तुम्हारे पास ओपर से बहु के आज आने के बाद तो तुम और निकमी हो गई हो दिखावे के लिए हाथ में माला पकड ली है, बाकी कोई काम नहीं करती अरे कैसी बात कर रहे हैं? अब तो बहु आ गई है, अब तो मेरी बेज़ती करना बंद कर दीजिए जैसे दैसे मेरी तो जिन्दगी कट गई, गालिया खा खा कर, अरे उस बिचारी को तो छोड़ दीजिए तब ही बेटे के जोर-जोर से चिल्लाने की आवास आती है कहता न तुमसे रिजाइन कर दो, क्यों नहीं किया? और ये पर्स लटका कर कहा निकली? चलो कामरे में, काम करो घर का बहु बेटे की लड़ाय सुनकर सा ससुर बहार आ जाते हैं, सामने खड़ी होती है नई नवेली बहु रीमा देख लीजिये माजी, शादी से पहले तुम मेरे मा पापा के सामने कहा था कि शादी की बाद नौकरी करने देंगे लेकिन अब क्या कह रहे हैं? तो तुम माजी को क्यों बोल रहे हैं बहु? तब उसका मन रहा होका आप नहीं है पर पिताजी, उसके मन से मेरा करियर तो नहीं चल सकता ना? ससुर को बहु की बाद पर गुस्सा आ जाता है, वो बेटी की तरफ देखता है पापा से जबान लडाती है, रुक! ये बोलकर वो पत्नी को खींच कर कमरे में ले जाता है और बंद कर दिता है ये सब देख कर सास दुखी हो जाती है, पती के जाने के बाद सास बेटी से कहती है देख बेटा, अब जमाना कुछ और है, तेरे पिता ने घर में औरतों की कद्र नहीं की, लेकिन तू ऐसा ना बन शेहर की समझदार पढ़ी लिखी लड़की से शादी की है तुने, उसका खयाल रखा कर, तमीज से पेश आया कर, जा, बहु को कमरे से बाहर लिया लेकिन बेटा नहीं मानता, और बहु कमरे में सारा दिन बंद रहती है, शाम को बेटा बहर जाता है कि सास, चाए और बिस्कुट ली कर बहु के कमरे में जाती है बहु बेटा ये ले, चाए पी ले, रो रो कर कैसी शकल बना ली है बेटा माजी, ये कैसे लोग है, आप कैसे मैनेज कर रही है, ऐसे थुड़ी न होता है माजी, घर की ओड़तों को तो पिता जी और ये इनसान समझती है नहीं क्या करू बेटा, मैंने तो जैसे तैसे सह लिया, लेकिन तू ना सैना दोनों बात करी रहे थे कि ससुर आ जाते हैं अच्छा, तो अब बहु को भड़का रही हो, बहुत दिन हो गये मार खाए, अब क्या बहु के सामने खाओगे, जाओ यहां से और जरूरत नहीं है ज़्यादा इस लड़की को सर पर चड़ाने की समझी बहु को ससुर की बात पर गुस्सा आ जाता है, लेकिन वो कुछ नहीं कहती आए दिन बहु देखती है कि कैसे उसकी सास और उसकी साथ, उसका ससुर और पती गंदा व्यवार करते हैं, फिर एक दिन ये क्या बनाया है, खाना बनाना नहीं आता क्या ये बोलकर वो खाने की भरी सारी थाली फेंग देता है अरे बिटा, कोई बात नहीं शान्त हो जा, मैं अभी बाहर से कुछ मंगवा देता हूँ आप अबा ओर्डर करिये, ऐसे खाने से तो पेट बरने से रा बिसे खाना तुमको बनाना आता नहीं, और बाहर जाकर नौकरी करना चाती हो अरा तुम जैसे को तो पूछते भी नहीं ये बार बहु को पती की बात पर गुसा आता है, तब ही सास बोल पड़ती है तेरे से ज़्यादा पढ़ी लिखी है, वो तो तुने इसे कहा था कि तुनोकरी करने देगा तो तुछ से शादी कर ली वना ना ही करवाते इसके माबाप तुछ से शादी इसकी, और कमाती भी ये तेरे जितना ही है बेटा बहु हैरान रह जाती है कि जो सास खुद के लिए एक बार भी खड़ी नहीं हुई वो उसके लिए बेटे को भी भला बुरा सुना रही है उसकी नजर में सास की इज़त और बढ़ जाती है वो सास को देख कर ये सब सोची रही थी कि उसकी कान में एक जो से चांटी की आवास आती है किसको? किसको मार पड़ी? वो देख ही रही होती है कि उसकी नजर जमीन पर बैठी सास पर पड़ती है अभी तो धीर से मारा फिर जबान खोली ना तो ऐसा मारूंगा कि कान के पड़ते भड़ जाएंगे सास रो रही थी बेटा और पती वहाँ से चली जाते है पिता जी अच्छा किया मा को जोर का चांटा लगा कर आगे से जबान खोलने से पहले चार बार सोचेंगी बड़ी आई दोनों हस्ते उवे वहाँ से निकल जाते है बहु सास को उठाती है और पानी देती है मैंने ये दिन रोज देखे हैं बहु लेकिन तू नहीं सैना तू अपना जीवन अपने अनुसार जीना शादी के वक्त मैंने तेरी माँ से बात करने की कोशिश की थी उन्हें बताया था लेकिन वो नहीं मानी बहु साज को पकड़ कर रोने लगती है वो इसलिए नहीं मानी क्योंकि वो मेरी सगी मा नहीं है माजी जिस तर से आप मेरे लिए खड़ी हुई है न मेरी मा भी नहीं हुई बेटा में तेरा भला जाती हूँ तो नौकरी इस घर में रहकर तो नहीं कर पाएगी एक काम कर इस घर से चली जा पैसे कमा और खुश रह माजी हो सकता है कल तक मैं आपकी इस फैसली को मान जाती लेकिन आज नहीं माजी आप यहाँ इस नर्क को जेले और मैं आपको छोड़ कर चली जाओ नहीं कभी नहीं अगले रोज सुनिए वो क्या है न मुझे कुछ कपड़े और गहनों की जरूरत है तो जरा पैसे दीजिए न अब आप घर के मर्द हो तो पैसे तो आप से ही मांगूंगे न बुरा तो नहीं लग रहा न आपको नहीं नहीं बुरा क्यों लगेगा यलो कार्ड कर लेना शॉपिंग अगली रोज बिजली का बिल आया है दस जार का भर दीजीगा इतना बिल कैसे आ गया बिटा वो क्या है न सारा दिन बहु घर में रहती है तो कमरे में एसी और टीवी चलता रहता है पर्स देखता है और फिर हाँ मा ठीक बोल रही हो खेर चलता हूँ आफिस का वक्त हो गया है पती आफिस से पिता को फोन करता है पापा घर के खर्चे तो बढ़ती ही जा रहे है उपर से महंगा है आप देख रहे है मैं सोच रहा हूँ क्यों ना मीना को नौकरी के लिए हाँ कर दू चार पैसे ही लाएगी ना घर में वो तो तो ठीक बोल रहा है लेकिन यह औरत की जात कल को चार पैसे कमाने लगे तो यह नहीं कि सर पर चड़कर नाचे हाँ पिता जी बात तो सही है वो तो आप है जो मा को मुठी में रखा है वारना मेरी वाली तो खेर सोचते हैं इस बार में शाम को पूरा परिवार साथ बैठा होता है वो कल पनीर की सबजी बनानी है तो थोड़े पैसे दे कर जाना और हाँ किर्तन भी रखा है संडे को उसके लिए सामान की लिष्ट बना दी है ले आना पापा को दे दो वो ले आएंगे अर पापा कहा से ले आएंगे मेरे पास नहीं है पैसे पैसे लो पैसे ही नहीं है मेरे पापा की जीब तो हमेशा नोटों से भरी रहती है बिटा लक्षमी को जो पूछता है न उसके पास लक्षमी रहती है जो घर की ओड़तों को मारे पीटे वह भला कैसे लक्षमी का लाप ले सकता है वह, वह, क्या बात है तो जबान खुल रही है तुमारी लगता है भूल गई पुरानी मार और डाण और क्या हाँ माजी शांत हो जाईए मैं नहीं देख सकती आपको मार खाता और फिर हो सकता है कि मैं आपको बचाने आऊ तो ये भी मुझे मारे ठीक है बहु मैं कुछ नहीं कहती तु ये लिस्ट बस दे दे मैं चली आराम करने फिर अगले रोज सुनिये जी वो माई की जाना है वो क्या ना शादी की बाद से गई नहीं तो ट्रेन की टिकेट बुक करवा दे न तो मैं भी तो साथ जाऊंगा ना तुमारे तो ठीक है फिर फ्लाइट की ही टिकेट करवा दीजे वो कहना अच्छा थूड़ी न लगता है आप पहली बार मेरे साथ जा रहे हो और हम ट्रेन से चले ठीक है ना पती ऑफिस जाता है चाहां उसका दोस्त कहता है अरे क्या हो गया यार परिशान सा दिख रहा है तेरी तो नई नई शादी हुई है भावी परिशान कर रही है क्या अरे नई यार तू तो जानता है थोड़ी सी कमाई में घर चलाना मुश्किल हो रहा है तू कैसे मैनेज करता है यार कैसे क्या यार तु जानता है ना मेरी बीवी रिया को वो टीचर है फिर घर में टूशन करती है साथ में बच्चे भी पढ़ लेता है यार घर नाम की गाड़ी दोनों पईयों के साथ चलने से ही चलती है वो भी कमाती है और मैं भी और चल रहा है गर बस पती को दोस्त की बात समझ में आती है लेकिन पिता का ज्यान कैसे भूल सकता था भई यी कल को सर पर चड़कर नाचने लगी तो शाम को घर आता है जहां उसकी बुआ और उसका बीटा बेठे होते है अरे आ गया लल्ला कैसा ठका ठका से लग रहा है सब ठीक है ना पती कार्ट कुलता है अरे वाँ तेरी होने वाली बीवी डॉक्टर है और क्या भई आपकी बीवी इंजिनेर तो मेरे डॉक्टर तभी वहाँ सास आ जाती है अरे जब घर में ही बिठाना है बिचारी को तो का है का इंजीनियर है तो काम वाली ही घर का काम करती है और आ रहाँ इतनी पड़ी लिखी लड़की को घर पर क्यों बिठा रखा है अरे बहु कहीं जोला चाप टिगरी तो नहीं लेकर आई है पत्नी की बुराई सुनकर पती को गुस्सा आता है नई बुआ युनिवर्सिटी टॉपर है मेरी मीना और हाँ बड़ी कमपनी में काम भी करती है बस शादी के बाद कुछ महिनों की छुट्टी ली थी अगले अफते से आफिस शुरू हो जाएगा क्यों मिना तभी सुसुर आ जाते है हाँ लेकिन फिर घर का काम कैसे होगा और पैसे कमाने लगेगी तो सर पर पिता की बात पुरी नहीं हुई कि बेटा सर पर चड़ने का हक है उसका पापा पत्नी है वो मेरी यानि मेरे घर की रानी और रानिया तो सर का ताज होती है क्यों मिना मिना पती की बात सुनकर शर्मा जाती है वा बेटा तू सही समय में समझ गया कि आड़तों के इज़द करने वाले घर में शांती और लक्षमी का वास होता है